Welcome to Steno Gyan Point दोस्तों, आपके YouTube channel Steno Gyan Point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपके लिए लेकर आए हैं नब्बे शब्द प्रति मिनट की कोर्ट संबंधित लीगल डिक्टेशन। दोस्तों, डिक्टेशन की Pdf अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Group को ज्वाइन करके वहां से प्राप्त कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण डिक्टेशन से संबंधित वीडियोज के Notification आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलो दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं। अपनी डिक्टेशन स्टार्ट होगी जस्ट पाँच सेकंड बाद। यस स्टार्ट। दंड का विधान यों तो इसलिए किया जाता है कि आपराधिक वृत्तियों पर अंकुश लगाया और सामाजिक समरसता को भंग होने से रोका जा सके विराम। मगर कोई अपने विरोधियों और विपक्षियों को सबक सिखाने के मकसद दंड विधान रचे तो उस पर अंगुलियां उठनी स्वाभाविक है विराम। बिहार में यही हो रहा है विराम। दरअसल नीतीश कुमार सरकार ने एक नया फरमान जारी किया है कि अगर कोई सोशल मीडिया पर सरकारी अधिकारियों, मंत्रियों, सांसदों, विधायकों आदि के बारे में कुछ आपत्तिजनक टिप्पणी करता है तो उसे साइबर अपराध माना जाएगा विराम। यानी उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी विराम। सोशल मीडिया पर होने वाली टिप्पणियों को लेकर सरकारों में असहजता कोई नई बात नहीं है विराम। मगर चूंकि इस पर नियंत्रण का कोई वैधानिक उपाय अभी तक नहीं है, इसलिए वे कोई दंडात्मक कदम उठाने में सफल नहीं हो पाती विराम। एक टीवी चैनल पर परोसी जाने वाली सामग्री के संबंध में जब सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्र सरकार ने इस प्रवृत्ति पर रोक लगाने के उपायों की बाबत पूछा तो केंद्र सरकार ने कहा था कि इस वक्त टीवी चैनलों से उतना खतरा नहीं जितना सोशल मीडिया से विराम। मगर तब अदालत ने सोशल मीडिया पर नियंत्रण को हरी झंडी नहीं दी थी विराम। ऐसे में नीतीश सरकार ने अपने स्तर पर विधान गढ़ डाला है विराम। पैरा हर सत्ता पक्ष का एक विपक्ष होता है और उसके बहुत सारे समर्थक होते हैं विराम। सत्ता पक्ष के कामकाज के तरीके, उसके फैसलों आदि में दिखने वाली कमियों की तरफ वे अंगुली उठाते ही हैं। विराम। इसके अलावा आम नागरिक भी अपनी असहमति दर्ज कराने को स्वतंत्र हैं। विराम। हमारा संविधान उन्हें यह अधिकार देता है। विराम। अगर ऐसा न हो तो जनतांत्रिक के बजाय अधिनायकवादी व्यवस्था बन जाएगी। विराम। लोकतंत्र का तकाजा भी यही है कि सत्ता पक्ष अपनी नीतियों, फैसलों, कामकाज के तरीकों के बारे में होने वाली आलोचनाओं को खुले मन से सुने और उनके आधार पर जरूरी बदलाव करे। विराम। मगर लगता है अब सरकारों में असहमतियों को सुनने का साहस कमजोर पड़ता गया है। विराम। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि सोशल मीडिया पर कुछ लोग बेलगाम भाषा का इस्तेमाल करते हैं, जिसे किसी भी रूप में उचित नहीं माना जा सकता। विराम। मगर उन कुछ लोगों के आधार पर सारे लोगों के लिए फंदा बुनने का तरीका भी ठीक नहीं कहा जा सकता। विराम। नीतीश सरकार अपने पक्ष में तर्क दे सकती है कि उसने केवल आपत्तिजनक टिप्पणियों के लिए यह विधान बनाया है, मगर आपत्तिजनक का कोई तय दायरा नहीं है, इसलिए कौन सी बात प्रशासन को कब आपत्तिजनक नजर आ जाए कहना मुश्किल है। विराम। ऐसे में यह आशंका बेबुनियाद नहीं है कि इस फरमान का इस्तेमाल बिहार प्रशासन विरोधियों को सबक सिखाने के लिए करेगा। विराम पैरा। ऐसा भी नहीं कि सोशल मीडिया पर अभद्र भाषा के इस्तेमाल, अफवाहें फैलाने या भड़काऊ सामग्री परोसने के खिलाफ नियम कायदे नहीं हैं। विराम। मगर नीतीश सरकार को अलग से इसे लेकर कायदा बनाने की जरूरत पड़ी तो इसकी कुछ वजहें जाहिर हैं। विराम। यह पहली बार नहीं है जब उन्हें मीडिया में अपनी आलोचनाएं नागवार गुजरी हैं। विराम।
पहले शासनकाल से ही वे अपने खिलाफ कही जाने वाली बातों को लेकर असहज नजर आते रहे हैं विराम। अपने खिलाफ लिखने बोलने वाले अखबारों, टीवी चैनलों के विज्ञापन रोकने, उनके प्रसार में बाधा पहुंचाने तक के आरोप उन पर लगते रहे हैं विराम। पिछले दिनों जिस तरह वे संवाददाता सम्मेलन में एक पत्रकार पर भड़क उठे, उससे मीडिया के प्रति उनकी नाराजगी समझी जा सकती है विराम। मगर सार्वजनिक जीवन में खासकर सत्ता के शीर्ष पर बैठे किसी नेता को सिर्फ अपनी तारीफ की भूख क्यों होनी चाहिए विराम। धन्यवाद।